Hi natural beauties, कैसे हैं आप सब। तो आज जो वीडियो में आप देखोगे वो है मेरा DIY body butter या body moisturiser with SPF at home. आप कैसे बना सकते हो सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ आपके घर में। सो चलिए देख लेते हैं उसके लिए मैंने क्या क्या यूज़ किया है।
से आपको मार्केट का एलोवेरा लेना पड़ेगा, कुछ भी लो मार्केट वाला ही लेना पड़ेगा, कोई भी ब्रांड हो वो आपकी मर्जी, क्योंकि प्लांट वाला आपको ज़्यादा दिन तक नहीं आएगा और वो इजीली ख़राब हो जाएगा, क्योंकि हमें थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी बना के रखने वाले हैं। अभी तो मैं आपको दिखाने के लिए बना रही हूँ, ऑलरेडी मेरे पास एक बॉटल में भर के रखा हुआ है। सो वो ख़त्म होने के बाद मैं आपको कब दिखाऊं करके मैंने सोचा कि ठीक है मैं थोड़ा सा आपको बना के दिखा लूँ, जिससे कि आपको भी अभी आप इजीली घर में बना सकते हो, मार्केट वाला खरीद करने की भी कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा होता है। आपको कोई भी हार्म नहीं करेगा, ये केमिकल फ्री है इसलिए। सो मैं अपना बॉडी बटर या बॉडी मॉइस्चराइजर्स कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल है, आप बॉटल के ऊपर मत जाना, बॉटल ये शैम्पू वाला है बट इसके अंदर oil cold pressed coconut oil है। बॉटल तो आलमंड का है बट अंदर का जो इंग्रेडिएंट है वो ऑलिव ऑयल है और कोल्ड प्रेस्ड आलमंड ऑयल। ये सारे लेस देन 10 SPF के हैं। सो SPF भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे फेस के लिए भी और हमारे स्किन के लिए, हमारे बॉडी के लिए। सो जब भी हम बाहर जाते हैं तो आपको मिनिमम SPF creams लगाना पड़ता है, क्योंकि वो सनरेज ना हार्म हो, इसलिए हम SPF creams लगाते हैं, बॉडी लोशन लगाते हैं, सो बॉडी मॉइस्चराइजर्स लगाते हैं। सो ये कॉफ़ी का पाउडर है, मैं ये पूरा नहीं डालूंगी जस्ट क्योंकि मार्केट टच देने के लिए मैं कॉफ़ी का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास कॉफ़ी का पाउडर नहीं है, कोकोआ पाउडर है वो भी डाल सकते हो, चॉकलेट का पाउडर है वो भी थोड़ा सा डाल सकते हो। मैंने ये प्रोडक्ट खरीदा था, मुझे देखिए इसमें लिखा तो है SPF 50, अच्छा है बट मेरे स्किन के लिए मुझे इतना अच्छा नहीं लगा, तो इसको क्यों वेस्ट करना, इसमें ऑलरेडी SPF cream है, तो मैं इसको, ये जो क्रीम है मैं इसको वेस्ट ना करके मैं अपने बॉडी बटर में या बॉडी मॉइस्चराइजर्स में डाल देती हूँ, क्योंकि अभी ये मैं ना लगाती हूँ ये सनस्क्रीन तो मुझे रिजल्ट इतना अच्छा नहीं लगा मेरे स्किन में। वैसे तो ये SPF 50 अगर आपके पास भी हो, आपको अच्छा लगता है तो ठीक है, बट मेरे स्किन में मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। सो ठीक है, स्टार्ट करें, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो ये आप छोटा सा जार ले लीजिएगा, सो इसमें मैं लगभग मैंने हाफ कप मान लीजिए, मैंने हाफ कप, आप जितना बनाना चाहते हैं उतना आपकी मर्जी। एक बात याद रखना कि ऑयल का कंटेंट ना कि ज़्यादा होना चाहिए ना कि कम। एलोवेरा के बराबर मत डाल देना, क्योंकि आपका जब आप उसको है ना करोगे तो भी ऑयल बाद में जब आप एक कंटेनर में डालोगे तो ऑयल ऊपर ऐसे दिखने लग जाते हैं, तो इतना ज़्यादा भी ऑयल नहीं डालना है। देखिए मैं कितना मात्रा में डाल रही हूँ, ये एक हाफ कप समझ लीजिए कि half cup aloe vera gel है और इसमें मैं कोकोनट ऑयल डाल रही हूँ। हमें बाकी का भी ऑयल डालना है ना, सो कोकोनट ऑयल मैं 3 चम्मच डाल रही हूँ। सो आलमंड ऑयल है वो भी मैं 3 चम्मच डालूंगी। ज़्यादा हमें नहीं करना ऑयल का, नहीं तो अगर ऑयल को इधर उधर हो जाता है, क्योंकि ये मैं पहली बार नहीं बना रही हूँ, ऑलरेडी मैंने वो मिस्टेक किया था, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि ज़्यादा ऑयल मत डाल देना। सो मैंने 3 चम्मच आलमंड ऑयल डाला है और मैं 2 चम्मच ऑलिव ऑयल डालूंगी, क्योंकि ऑलिव ऑयल थोड़ा थिकनेस में कंपेयर करे तो कोकोनट ऑयल और आलमंड ऑयल से कंपेयर करें तो ऑलिव ऑयल का थोड़ा थिकनेस ज़्यादा होता है। सो 2 चम्मच मैंने ऑलिव ऑयल डाला है। देखिए कॉफ़ी का मात्रा बस थोड़ा सा हमें मार्केट वाला फील देगा, इसलिए मैं कॉफ़ी का पाउडर डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं, जस्ट 1/4 टीस्पून समझ लीजिए। अगर मुझे और ज़्यादा फ्लेवर चाहिए होगा, मिक्सी करने के बाद हमें पता चलेगा कि और कोकोनट ऑयल लगेगा। वो कंसिस्टेंसी आपको जब मिक्सी करोगे ना तब पता चल जाएगा कि हमें ऑयल डालना है या कॉफ़ी का पाउडर डालना है या नहीं। बस ये इतना ही है। अभी जो मैंने बोला था ना ये SPF का सनस्क्रीन, सो मैं ये बॉटल थोड़ा सा ही बचा है, मैं इसको पूरा इसमें डाल दूंगी। अगर आपके पास भी ऐसा कोई आपने भी प्रोडक्ट खरीदा है जो बस साइड में पड़ा हुआ है, आपको सूट नहीं हुआ है, आप भी ऐसे DIY body lotion या बॉडी बटर करते समय आप उसको डाल सकते हैं, जिससे कि आपको उसका फायदा भी मिल जाए। सो अभी मैं ये बॉटल डाल दूंगी, इसका जो भी क्रीम का SPF है इसमें आ जाएगा। सो ये वेस्ट भी नहीं होगा और इसका न्यू प्रोडक्ट भी बन जाएगा। सो मैं इसको मिक्सी करके आपको दिखाती हूँ।
मेरा DIY body moisturizer या बॉडी बटर कैसे लग रहा है? कर्ड जैसा लग रहा है ना? आप मार्केट वाला भूल जाओगे अगर आप ये बनाना एक बार शुरू करोगे तो। एक चीज़ याद रखना, इसमें रोज़ वाटर मत डालना, क्योंकि हम ऐसी चीज़ें क्यों बनाते हैं ज़्यादा देर तक रहे। तो अगर आप रोज़ वाटर डालोगे तो ये ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा, क्योंकि मैं जब स्टार्टिंग बनाया था तो मैंने रोज़ वाटर डाला था थोड़ा सा लिक्विड कंसिस्टेंसी के लिए, वो ज़्यादा देर तक नहीं रहा। तो उसके बाद से मैंने रोज़ वाटर नहीं डाला और मैंने ऐसे बनाना शुरू किया। सो ऑलरेडी मेरे पास है, सो आपको दिखाने के लिए मैंने फिर से बनाया है, क्योंकि वो ख़त्म होने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो मैं ये रेसिपी ये मैं आपसे शेयर करना चाहती थी, क्योंकि जिससे कि आप भी इजीली घर पे बना सके आपका DIY body butter बोलो या बॉडी मॉइस्चराइज़र बोलो। सो कितना अच्छा लग रहा है ना। तो मैं एक कंटेनर में निकाल के आपसे मिलती। देखिए ये रहा मेरा DIY body butter. सो मैं ना जब भी कुछ भी DIY करती हूँ तो मैं पक्का एसेंशियल ऑयल डालती हूँ, तो मैं इसमें भी डालूंगी, जो मैं आपको बताना भूल गई। सो मेरे पास तो है सेट्रोनेला एसेंशियल ऑयल। सो ये भी आपको मॉइस्चराइजेशन देता है। एसेंशियल ऑयल्स का वन ऑफ the benefit ये भी है कि वो जो भी प्रोडक्ट में हम डालते हैं तो ज़्यादा दिनों तक हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसमें 2 से 3 ड्रॉप डाल रही हूँ। अगर आप, ये ऑप्शनल है क्योंकि मेरे पास है इसलिए मैं डाल रही हूँ। तो देखिए मैंने essential oils 3 to 4 drops डाला है और उसको मैंने अच्छी तरह एक कंटेनर में निकाल दिया है। सो आपको ये नियरली 1 मंथ तक इजीली आ जाएगा, मतलब आप जितना लगाते हो उस आपके हिसाब से, तो ये कोई ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। और हमेशा याद रखना कि ऐसे कंटेनर में डालें। ये मेरा वही मैंने कहा ना, मैंने ऑलरेडी है मेरे पास। सो ऐसे पंप बॉटल्स में मत डालिएगा क्योंकि वेस्ट हो जाता है। देखिए इसका भी, ये मैंने चॉकलेट से बनाया था, इसमें मैंने कॉफ़ी डाला है। देखिए मार्केट, आप बोल सकते हो कि ये मार्केट वाला नहीं है। देखिए ये कितना थिक है, देखिए कितना थिक है, मार्केट वाला भी इतना ही थिक होता है। देखिए कितना थिक लग रहा है। सो ये भी वही है। मैं इसमें इसलिए पंप बॉटल में इसलिए नहीं डालने बोल रही हूँ क्योंकि ये वेस्ट हो जाता है। हम हाथ अंदर तक यहाँ पे नीचे नीचे चिपक जाता है और ठीक से आता भी नहीं है। तो अगर आप ऐसे ही डालोगे तो पूरा अच्छी तरह फिनिश कर सकते हो। ये मैंने गलती कर लिया था, अभी इसमें से तो चिपक गया है, वो तो आएगा ही नहीं, थोड़ा बहुत वेस्ट हो जाता है। इसलिए आप ऐसे ऐसे कंटेनर में डालिएगा। हमेशा याद रखिएगा हाथ मत डालना। जब भी यूज करना चाहते हो तो एक स्पून से आप निकालिएगा जितना क्वांटिटी आपको चाहिए। सो ऐसे मैं कवर करके आप इजीली आप उसको बाहर रख सकते हो, कुछ भी खराब नहीं होगा। सी मुझे तो पता है कि कितना ऑयल डालना है और कितना एलोवेरा डालना है। फर्स्ट टाइम अगर आपको कुछ ऑयल इधर का उधर हो गया है तो फिर मैं एक टिप देना चाहती हूँ, आप पहले ऑयल एलोवेरा लेकर ब्लेंडर में ऑयल देखते हुए डालना, थोड़े थोड़े अमाउंट में, एक चम्मच एक चम्मच, जिससे कि आपका जो आपका बनाया हुआ बॉडी बटर भी वेस्ट ना हो, ऑयल भी वेस्ट ना हो, एलोवेरा जेल भी वेस्ट ना हो। सो एलोवेरा जेल आपको जितना चाहिए उतना डालने के बाद एक चम्मच एक चम्मच ऑयल डालते हुए आप अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से बना सकते हैं। मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ क्योंकि मेरा भी स्किन इतना फेयर नहीं है, तो आपको इजीली पता चल जाएगा कि। तो देखिए मैं अपने हाथों में आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ कि आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। तो स्पून से मेरे को जितना चाहिए मैं उतना ले रही हूँ। सो देखिए मैंने इस तरफ लगाया है अपना क्रीम, इस तरफ नहीं लगाया, तो यहाँ पे आपको थोड़ा शाइनी नजर आ रहा होगा। तो आप सोच रहे होंगे कि बहुत ही चिपी चिपी है, बिल्कुल भी चिपी चिपी नहीं है, क्योंकि मुझे पता है मैंने ऑयल करेक्ट अमाउंट में डाला है, बिल्कुल भी मेरे हाथ चिपी चिपी नहीं है। आप एक बार बना के देखिएगा। देखिए यहाँ पे भी आपको शाइन नजर आ रहा है। ये मत सोचना कि मेरे हाथ बहुत ऑयली है, नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं है। ईजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा आपके स्किन में और ये खराब होने वाली चीज़ नहीं है। तो प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करना। स्मॉल बैच बनाना, अगर आपको पसंद आए तो आप बना सकते हो, बट आपको पसंद आएगा मुझे पता है। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा चेंज नज़र आ रहा होगा। चेंज मतलब ये नहीं कि पूरा मेरा हैंड वाइट हो गया है, नहीं, थोड़ा शाइन। सो क्यों हम इतना सारा पैसा खर्च करें मार्केट वाले चीज़ों में, जिससे कि हम घर में इजी इंग्रेडिएंट्स से बना सकते हैं। हाँ, तो ये इंग्रेडिएंट्स हमें खरीद करने में थोड़ा बहुत तो होगा, पैसे खर्च होगा, बट इससे बहुत सारी चीज़ें बन सकती है। तो आपको अच्छा लगा देखिए। सो ये जो क्रीम है ना, ड्राई स्किन वाले अपने फेस में भी बहुत अच्छे तरह लगा सकते हैं, क्योंकि आपका स्किन ड्राई है और आपको बार बार आपको मॉइस्चर प्रोवाइड करना पड़ेगा आपकी स्किन को। ये ऑयली स्किन वालों के लिए नहीं है, सेंसिटिव स्किन वालों के लिए नहीं है, नॉर्मल स्किन वाले लगा सकते हैं, कॉम्बिनेशन स्किन वाले भी आपको पहले आपको देखना पड़ेगा कि आपका कौन सा कॉम्बिनेशन स्किन है, ड्राई सेंसिटिव के तरफ है या ऑयली और ड्राई के तरफ है। बहुत सारी मैंने ऑलरेडी आपको स्किन टाइप्स के बारे में बताया। सो ये जो है, ये बाकी स्किन वाले तो एज अ बॉडी बटर या as a body cream use करेंगे अपने बॉडी के ऊपर, बट ड्राई स्किन वाले ये आप फेस क्रीम की तरह भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बेस्ट है। आपको जितना मॉइस्चर चाहिए ये आपको प्रोवाइड करेगा। ये नहीं है कि ये ना आपको होल डे आपको मॉइस्चर मिलेगा, बीच में आपको फिर से लगाना पड़ेगा, बट ये केमिकल फ्री है। सी, आपको ये क्रीम से कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, ना ही आपका स्किन में रैशेज आ जाएंगे, नहीं तो रेडनेस आ जाएगा, नहीं तो छोटे छोटे टाट्स जैसे आ जाएंगे, कुछ भी नहीं आएगा आपको। अच्छे तरह आप उसको अप्लाई कर सकते हो। देखिए कितना थिक है।
सो ठीक है, मैं अभी एंड करती हूँ। सो अगर ये आपको बॉडी बटर या बॉडी क्रीम या बॉडी मॉइस्चराइज़र पसंद आया है तो आपको पता है कि क्या करना है। एक लाइक तो बनता है ये क्रीम के लिए। और अगर आपने मेरा वीडियो पूरा देखा है और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना अच्छा लगा हो, एक बार ट्राई ज़रूर करना, छोटे से बैच में बना के देखिएगा, फिर आपको पता चलेगा। ऑलरेडी मेरा टिप जो मैंने बोला है वो फॉलो करना। और ऐसे ही मेरे वीडियो देखने के लिए और मेरा वीडियो देखकर मुझे सपोर्ट करने के लिए thank you so much. मिलती हूँ अगले वीडियो में। बाय।